दोस्तों देखिए, इतनी भीषण गर्मी पड़ रही है, कम से कम 45 डिग्री का जो टेम्परेचर है उसमें भी देखिए मेरे प्लांट में गुड़हल के कितने अच्छे फूल खिले हैं। हर ब्रांच से फूल आ रहे हैं और कलियां भी इसमें भरपूर मात्रा में, ये देखिए कलियां भी अच्छी खिल रही है। कई लोगों का जो क्वेश्चन होता है कि हमारे गुड़हल के प्लांट में इस समय जो है फूल और कलियां नहीं बन रही है, ये फूल बन भी रहे हैं तो वो आधे में ही जो है ख़राब होकर गिर जा रहे हैं। इतनी भीषण गर्मी में जो फूल लेने की जो इसकी टेक्निक है वो मैं सब आपको बताऊंगा। उसके कई रीज़न होते हैं जो इसमें फूल नहीं खिलते हैं या फूल खिलते हैं तो वो झड़ जाते हैं। तो उसकी जो टेक्निक है मैं सब आपको बताऊंगा, जो इसमें तरीके अपनाते हैं फूल लेने के लिए, वो आप वीडियो में बने रहिए। और अगर आप पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक कमेंट करना ना भूलें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि आने वाली वीडियो जो मैं बनाऊंगा उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। दोस्तों गुड़हल के पौधे में जो पहले तो कोई भी पौधा लगाएं तो सबसे पहली गलती ये रहती है, कोई पौधा लगाते हैं हम उसको छोटे पॉट में लगा देते हैं। छोटे पॉट में लगाने से क्या होता है, गुड़हल की जो कोई भी पौधे की जो जड़ें हैं वो ज़्यादा फैल नहीं पाती हैं, जिससे कि उसमें अच्छी फ्लावरिंग नहीं होगी। फूल खिलेंगे तो एक या दो फूल खिलेंगे, बड़ी मुश्किल से खिलते हैं वो भी। और अगर हम पॉट का चुनाव करेंगे तो देखिए, जब से सबसे पहले जो है कोई भी पॉट लेंगे आप, कम से कम 12 इंच का अगर गुड़हल का पौधा लगा रहे हैं तो बारह बारह इंच का पॉट होना ज़रूरी है। 12 इंच से छोटा पॉट इसमें लगाएंगे तो इसमें फूल नहीं खिल पाएंगे, फूल खिलेंगे एक दो फूल खिलेंगे। और दूसरा कारण है कि इसमें जो पॉट लेते हैं हम, पॉट जो है मिट्टी का होना चाहिए। अगर प्लास्टिक का पॉट हुआ, प्लास्टिक के पॉट में क्या होता है कि गर्मी एब्जॉर्ब कर लेता है वो, गर्मी से क्या होता है पौधे की जो जड़ें हैं वो ख़राब हो जाती हैं और फूल भी नहीं खिल पाते हैं। मेन रीज़न इसका ये रहता है कि अगर प्लास्टिक का पॉट है तो उसको आप चेंज करके इसको मिट्टी के गमले में लगाइए। मिट्टी का गमला है वो जो है ऑक्सीजन अच्छे से अवशोषित करता है और पौधे की जड़ों को ऑक्सीजन मिलते रहती हैं, जिससे कि जड़ें भी ठंडी रहती हैं और पौधे में ज़्यादा गर्मी से कोई नुकसान नहीं होता है और पौधा अच्छी ग्रोथ करता है। सबसे मेन रीज़न तो यही है कि आप जो है पॉट का चुनाव सही ढंग से करिए और अच्छे पॉट का चुनाव करिए मिट्टी के गमले का। एक कारण तो यह है। दूसरा एक कारण यह है, अगर आप मान लिया कोई नर्सरी से आप पौधा लाते हैं इस समय, क्योंकि नर्सरी में गुड़हल के पौधे इस समय आप ला सकते हैं और इसकी ग्रोथ अच्छी होती है इस समय, क्योंकि गुड़हल का पौधा जो है ये दो महीने खाली डोरमेंसी में रहता है, बाकी जो है इसमें अच्छी फ्लावरिंग देते रहता है साल भर। दो महीने जाड़ों में जब फ्रॉस्ट का सीज़न होता है, बहुत ज़्यादा जिस समय कोहरा पड़ता है, उस समय इसमें कोई फ्लावरिंग नहीं होगी, डोरमेंसी में चले जाता है, बाकी ये अच्छी फ्लावरिंग देता है।
तो इससे मैं आप अगर नर्सरी से अगर पौधा लाते हैं गुड़हल का तो उसको तुरंत आप पॉट में लगा देंगे तो उससे भी इसकी ग्रोथ नहीं होगी और इसमें अच्छी फ्लावरिंग नहीं ले पाएंगे आप। तो अगर आप नर्सरी से ला रहे हैं पौधा तो उसको पाँच छः दिन अपने जो घर के वातावरण है उसमें रहने दीजिए। पाँच छः दिन बाद उसको रिपोर्ट करेंगे दूसरे पॉट में तो अच्छी ग्रोथ करेगा उससे। एक कारण तो यह है। और एक कारण यह है कि आप जो मिट्टी बनाते हैं इसकी मिट्टी बिल्कुल पोरस बनाइए, इस प्रकार से बनाइए, उसमें न्यूट्रिशन की मात्रा अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि ये फ्लावरिंग प्लांट है। फ्लावरिंग प्लांट को न्यूट्रिशन अच्छा मिलेगा तो ग्रोथ भी अच्छी होगी और इसमें फूल भी अच्छे आएंगे। तो इसमें जो मिट्टी है, मिट्टी बिल्कुल पोरस बनाइए। मिट्टी ऐसी ना हो जिसमें कि बिल्कुल कीचड़ बन जाए, जिससे कि पौधा ग्रोथ ही ना कर पाए और पौधे की में जो है फंगस का अटैक हो जाए और पौधा ख़राब हो जाए। मिट्टी ऐसी बनाइए कि जिससे कि जड़ें इसमें अच्छे से फैल सकें। एक कारण तो यह है। एक कारण है इसमें न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन की मात्रा इसमें जो है आप अच्छी दीजिए। कोई भी वर्मी कंपोस्ट लीजिए या, या आप गोबर की खाद देंगे इसमें, या कोई भी आप लीफ कंपोस्ट वगैरह देंगे तो उसको हर दस पंद्रह दिन में इसमें देते रहिए। और इस प्रकार से दीजिए जैसे इसकी जड़ में हल्की सी गुड़ाई कर दीजिए। इसकी गुड़ाई उतनी ज़्यादा गहरी नहीं करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा एक इंच गुड़ाई करिए और उसमें आप गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं। एक कारण यह है कि इसमें न्यूट्रिशन की मात्रा कम देते हैं। आज मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा जिससे कि इसकी ग्रोथ अच्छी होगी और इसमें फ्लावरिंग आप अच्छी ले सकेंगे। गुड़हल का पौधा अगर ज़मीन में लगा रखा आपने, कई लोग जो होते हैं जिनके पास जगह होती है वो अपनी ज़मीन में कहीं पर वो गुड़हल का पौधा लगा लेते हैं। अगर गुड़हल का पौधा ज़मीन में लगा रखा तब भी उसकी अगर टाइम पे प्रूनिंग नहीं करी गई, जैसे उसकी प्रूनिंग करनी पड़ती है फरवरी मार्च में, अगर आप उसकी अच्छे से प्रूनिंग करें, जैसे कोई ब्रांच अगर सूख गई है उसको काट दीजिए, या कोई ब्रांच में फूल खिल चुके हैं उसको कटिंग कर दीजिए, हल्की प्रूनिंग कर देंगे तो उससे क्या होगा कि आपका पौधा जो है अच्छी ग्रोथ करेगा, उसमें जो नई ब्रांच आएंगी उससे आप फ्लावरिंग अच्छी ले सकते हैं। तो आप जो है टाइम टाइम पर इसकी प्रूनिंग भी कर दीजिए। जैसे मान लिया कोई फूल खिल के डेड हो चुका है, देखिए जैसे ये जो फूल है ये खिल चुका है, तो इसको अगर आप ऐसे रहने देंगे तो इसमें जो है ग्रोथ नहीं होगी, आगे को नहीं बढ़ेगा और इसमें फूल जो है नहीं खिल पाएंगे। तो आप इसकी पिंचिंग कर दीजिए, मतलब इसको ये जो फूल डेड flowers हैं इनको निकाल दीजिए। डेड हेडिंग करना ज़रूरी होता है कोई भी पौधे की। डेड हेडिंग करने से क्या होता है, उसमें वहाँ से नई ब्रांच आएगी और नए फूल खिलेंगे उसमें। ये देखिए जैसे हर ब्रांच में कलियाँ आ रही थी, कोई कलियाँ ऐसी होती हैं जैसे आपने भी देखा होगा, ये कलियाँ ऐसे पीली पड़ के, जैसे ये देखिए ये जो कली है ये पीली पड़ के पीली पड़ गई है। देखिए ये अगर मैं इसको ऐसे हल्का सा हिलाऊंगा तो ये टूट जाएगी, इस प्रकार से हो जाती है। इसका कारण यह है कि अगर पौधे में न्यूट्रिशन अच्छी मात्रा में है और पौधे में जैसे देखिए फूल खिल रहे हैं और न्यूट्रिशन यहाँ तक नहीं पहुँच पा रहा है, तो उसका कारण रहता है कि इससे कलियाँ इसमें सूख जाती हैं, क्योंकि ये न्यूट्रिशन इस इस वाले फूल को मिल चुका है, इस वाले को नहीं मिलेगा। इसका एक रीज़न ये रहता है, एक रीज़न ये रहता है आप पौधे में जो है पानी की मात्रा अगर ज़्यादा कर देंगे, अगर पौधे की ये देखिए जैसे मिट्टी है गीली कर देंगे आप, पौधे में हर समय पानी रहेगा तो उससे जो इसमें फंगस का अटैक होगा, उससे जो आपकी कलियाँ हैं जितनी हैं वो पीली पड़ के गिर जाएंगी। एक रीज़न ये रहता है पौधे में जो कलियाँ बनती हैं वो गिरने का। और कई लोग क्वेरीज करते हैं कि इस पौधे में जो गुड़हल का पौधा है इसमें जो कलियाँ हैं उसमें कीड़ा बहुत लगता है, मिलीबग। मिलीबग लगने से क्या होता है, पौधे की जो कलियाँ हैं वो वो ख़राब हो जाती हैं, वो पूरी तरीके से खिल नहीं पाएगी। तो इसके लिए आप इसमें नीम ऑयल का छिड़काव करते रहिए। हर आठ दस दिन में इसमें नीम ऑयल का छिड़काव करेंगे, जिससे कि आपकी कलियां जो है पीली नहीं पड़ेंगी और जो कलियां हैं वो सुरक्षित रहेंगी और आगे जाकर वो फूल में कन्वर्ट हो जाएंगी। आप जब भी पौधे में अगर पानी देते हैं दो तीन दिन में तो इसको पूरे अच्छे से जो कलियां हैं उसको अच्छे से पानी से शावर करके नहला देंगे, जिससे कि जो भी इसमें कीड़े लगे होंगे, मिली बग्स या कोई भी स्पाइडर माइट्स वगैरह लगे होंगे, वो सब पानी से नीचे गिर जाएंगे। और उसके बाद आप इसमें नीम ऑयल का छिड़काव कर सकते हैं। हर दो तीन दिन में इसको अगर आप नहलाएंगे अच्छे से तो इसमें मिलीबग नहीं लगेंगी आपकी और आपका पौधा सुरक्षित रहेगा और फूल भी अच्छे खिलेंगे उसमें। एक कारण तो यह है। एक कारण ये रहता है अगर आप पौधे को छाया वाले स्थान में रख देंगे, कोई भी पौधा फूल वाला जो पौधा है उसको अगर छाया वाले स्थान में रख देंगे तो उसमें वैसे ही फूल नहीं खिलेंगे, क्योंकि जो फूल वाले पौधे हैं उनको अगर धूप नहीं मिलेगी, पाँच छः घंटे की भी धूप मिल रही है तो उससे क्या होता है पौधे में जो है अच्छी जो प्रकाश संश्लेषण होता है वो अच्छा रहता है, जिससे कि आपकी जो पत्तियां हैं वो भी हरी रहेंगी और पत्तियां हरी रहेंगी, जिससे कि आपका पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा और फूल भी अच्छे खिलेंगे। इसलिए इसको आप धूप वाली जगहों में ज़रूर रखिए, कम से कम चार से पाँच घंटा। दोस्तों लास्ट में आपको एक टिप देना चाहता हूँ, जिससे कि आप इसमें कोई भी पौधे में, इसमें गुड़हल के पौधे में आप अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। आप कभी भी चाय पीते होंगे, कई लोग कई लोग कॉफ़ी पीते होंगे, तो जो लोग चाय पीते हैं, चाय का यूज का अगर जो यूज की हुई चाय पत्ती है उसका भी अगर इसमें यूज करेंगे fertilizer के रूप में, हर दस पंद्रह दिन में इसमें fertilizer के रूप में चाय पत्ती का यूज भी करेंगे तो उससे भी आपकी जो है फ्लावरिंग गुड़हल के पौधे में अच्छी होगी, क्योंकि उसमें कई प्रकार के न्यूट्रिशन पाए जाते हैं जो पौधों के लिए अच्छे होते हैं। उसी प्रकार से आप कॉफ़ी कॉफ़ी लेते हैं, ये एक रुपये की मात्र कॉफ़ी आप अगर अपने गुड़हल के पौधे में डालेंगे, इससे क्या होता है नाइट्रोजन का अच्छा सोर्स होता है। इससे नाइट्रोजन पौधे को मिलेगा तो उससे आपके जो गुड़हल के पौधे में है उसमें फ्लावरिंग अच्छी होगी और पौधा अच्छी ग्रोथ कर, करेगा, जिससे कि आप आने वाले समय में जो बरसात का समय है इसमें अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं।
दोस्तों, एक बार इसको अपने प्लांट में ज़रूर यूज करें, इसको या चाय पत्ती यूज की हुई चाय पत्ती को। और अगर आप यूज करते हैं उसके बाद आपके पौधे में कैसा रिजल्ट रहा ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मुझे आपके जो कमेंट का इंतज़ार रहेगा।